अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त। नमस्ते, Alpneeta's show में आपका स्वागत। पिछले पार्ट एट में हमने टेंसेस सीखे थे। आज हम पार्ट नाइन में verbs मतलब क्रिया के बारे में जानकारी लेंगे। लेकिन इसके पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए एक बेल आइकॉन प्रेस करें। चलो तो शुरू करें अपना वीडियो। वर्ब का मतलब क्या है? वर्ब ये एक ऐसा शब्द है जो वाक्य में किसी क्रिया का या फिर स्थिति या अनुभव का बोध कराता है। इस वर्ब के नौ प्रकार होते हैं जो आप चार्ट में देख सकते हो। आज हम इस चार्ट में से दो ज़रूरी और ज़्यादा प्रयोग में आने वाले verbs के बारे में सीखने की कोशिश करेंगे। और यह verbs है regular verbs और irregular verbs. हमने सीखा था जैसे काल के तीन प्रकार होते हैं, वैसे ही verbs के भी तीन रूप या फॉर्म्स या वर्जन होते हैं। चलो तो देखते हैं। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्रेजेंट मूल क्रिया, वर्ब का सेकेंड फॉर्म पास्ट भूतकाल रूप, वर्ब का थर्ड फॉर्म पास्ट पार्टिसिपल भूतकालवाचक। और ये तीनों रूप सभी नौ प्रकार के verbs में इस्तेमाल किए जाते हैं। चलो तो शुरुआत करें। अभी ये regular verb मतलब क्या, ये किस तरह से पहचाने जाते हैं, इन्हें regular verb क्यों कहा जाता है, आइए जान लेते हैं। अभी आपको नीचे दिए गए हुए चार्ट में वर्ब का पहला रूप मतलब प्रेजेंट फॉर्म दिख रहा होगा। तो चलो देखते हैं और सीखते हैं chart number one regular verbs. शब्द ध्यान से सुनिए। वर्ब का first form play, jump, look, agree, arrive, move, ignore, love, divide, damage. अभी हम इस वर्ब के दूसरे रूप को मतलब पास्ट फॉर्म को समझते हैं। तो आइए देखते हैं chart number two regular verbs. यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्ले है तो वर्ब का सेकेंड फॉर्म होगा played. Play, played, jump, jumped, look, looked, agree, agreed, arrive, arrived, move, moved, ignore, ignored, love, loved, divide divided, damage damaged. यहाँ पे हमने वर्ब के दूसरे रूप मतलब पास्ट फॉर्म करने के लिए क्या किया? तो वर्ब के आगे एक तो ईडी जोड़ दिया और जिस वर्ब के आगे पहले से ही ई है, वहाँ हमने सिर्फ डी जोड़ दिया है। तो है ना एकदम सरल और आसान? कितने आसानी से हमने वर्ब को पास्ट फॉर्म में लिख दिया। और हाँ, ये बात जान ले कि ज़्यादातर 90 परसेंटेज verbs का पास्ट फॉर्म बनाने के लिए हम ईडी या डी जोड़ देते हैं। फिर ये बचे हुए 10 परसेंटेज क्या है? तो ये इर्रेगुलर फॉर्म में शामिल हो जाते हैं, जो हम वीडियो में आगे समझने वाले हैं। अभी हम पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म यानी वर्ब का तीसरा रूप सीखते हैं। तो चलो देखते हैं chart number three regular verbs. यहाँ पे अगर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्ले है तो वर्ब का थर्ड फॉर्म प्लेड हो गया। तो play, played, jump, jumped, look, looked, agree, agreed, arrive, arrived, move, moved, ignore, ignored, love, loved, divide, divided, damage, damaged. तो दोस्तों, क्या आपने कुछ गौर किया? हाँ बिल्कुल, regular verb में पास्ट फॉर्म और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म यानी दूसरा रूप और वर्ब का तीसरा रूप एक जैसे ही है और इसी वजह से इन्हें regular verbs कहा जाता है। इनकी अच्छे से प्रैक्टिस करना। चलो तो अब जान लेते हैं irregular verbs के बारे में। Irregular verbs का क्या मतलब है? वह कैसे होते हैं? उन्हें irregular verb क्यों कहा जाता है? एक बात तो सच है कि ये regular verb जैसे तो बिल्कुल भी नहीं होंगे। चलो तो समझने की कोशिश करते हैं। अभी आपको दिख रहे चार्ट में वर्ब का पहला रूप मतलब प्रेजेंट फॉर्म दिखाई दे रहा है। चलो तो देखते हैं chart number one irregular verb. इसके वर्ब के फर्स्ट फॉर्म है जैसे कि cut, put, shut, eat, swim, speak, become, come, build, catch.
ये हुआ वर्ब का पहला रूप। अब देखते हैं इसका दूसरा रूप मतलब पास्ट फॉर्म। तो देखते हैं chart number two irregular verbs. यहाँ पे वर्ब का पहला फॉर्म कट है तो वर्ब का सेकेंड फॉर्म भी कट है। Cut cut, put put, shut shut, eat ate, swim swam, speak spoke, become became, come came, build built, catch caught. अभी आपके ध्यान में तो आ ही गया होगा कि इन्हें बनाने के लिए रेगुलर वर्ब जैसे हमने ईडी या डी नहीं जोड़ा, कुछ अलग ही शब्द का प्रयोग किया है, जो एक तो वर्ब के पहले रूप से मतलब प्रेजेंट फॉर्म से मिलते हैं है और जैसे के शब्द है कट, पुट, शट आदि, या फिर पूरी तरह भिन्न जैसे एट, स्वैम, स्पोक इत्यादि। चलो तो अब जान लेते हैं इन verbs का तीसरा रूप पार्ट थ्री में। तो चलो तीसरा रूप है पास्ट पार्टिसिपल और देखते हैं chart number three irregular verbs. यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म अगर कट है तो वर्ब का थर्ड फॉर्म भी कट ही रहेगा। तो देखते हैं cut, cut, put, put, shut, shut, eat, eaten, swim, swum, speak, spoken, become, become, come, come, build, built, catch, caught. अभी चार्ट को फिर से ध्यान से देखिए और अभी आपके ध्यान में पूरी तरह से आ गया होगा कि कुछ verbs में प्रेजेंट, पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल एक जैसे ही है, तो कुछ verbs में प्रेजेंट, पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल पूरी तरह एक दूसरे से भिन्न है। तो कुछ verbs में प्रेजेंट और पास्ट पार्टिसिपल एक जैसे ही है और कुछ verbs में तो पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल एक जैसे ही है। सही है ना?
तो हाँ, हम इसलिए कह सकते हैं कि इन verbs में कोई एक समानता नहीं दिखाई देती, मतलब इर्रेगुलरिटी है और इसी वजह से इन्हें irregular verbs कहा जाता है। इन irregular verbs हमें याद करना पड़ेंगे और इसके लिए आपको थोड़ी मेहनत लेनी ही होगी। तो करोगे ना इन्हें याद? ऐसे देखा जाए तो अंग्रेज़ी में ऐसे बहुत सारे फॉर्म्स ऑफ verbs होते हैं जो हमें अंग्रेज़ी बोलने और सीखने में बहुत मदद करते हैं। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। तो चलो फिर मिलते हैं पार्ट टेन में, कुछ और नया सीखते हैं। धन्यवाद।